हालो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं तरी वाले तिंडे जिसके लिए मैं यहाँ ले रही हूँ 250 ग्राम्स तिंडे चार बड़े प्याज, दो बड़े साइस के प्याज यहाँ मैंने टामाइटोस और ओनियन को फाइनली कट कर दिया है यहां मैं एक पैन ले रही हूँ, जिसमें मैं दो बड़े चम्मच तेल डाल रही हूँ, सरसो के तेल यूज किया है, यहां मैंने इसको नमक डाल के पका लिया है, अब मैं इस पैन में जीरा एट कर देती हूँ, और यहां में जीरा को तड़कने देती हूँ, अब मैं यहां अब मैं टिंडो को छील के शील लेती हूँ और यहां मैंने लिट को बीच में से कट किया है यहां पे टिंडो को कट करें उन में चेक्माक वना रहा हूँ आप चाहे तो चोटे साइस बीकाते हैं पर परस्नली मुझह दो इसी साइस के पसंदा इस वाली सब्जी में आप चाहें तो यहां उसके चोटे पीस चार साइज में चाहदा भी कर सकते हैं यहां देखिए मैं अपनी प्याज एक हरीमिच को बीच में से स्लिट करके डाल रहे हूं यहां मैंने इसी तरह से तीन हरीमिच डाली हैं और मैं अब प्याज को फ्राइ कर लेती हूं यहां मैं नमक डाल रहे हूं धनिया पौडर डाल रहे हूं यहां मैंने गरम मसाला भी अब एड़ कर रहे हूं अब मैं सारे मसाले को फ्राइ कर रहे हूं अब मैंने रच चिली पौडर एड़ कर दिया है अब मैं यहां हल्दी पौडर एड़ कर रहे हूं यहां मैं एक मसाला एड़ करूँगी, जो मेरा खुद का होममेड बनाया हुआ मसाला है, यह आप करें लो, और कही तरह की सब्जी में यूज़ कर सकते हैं, इसका वीडियो मैंने यूट्यूब पर अप्लोड कर दिया हैं, अब यहां मैं वह मसाला, जो सब्जी मसाला है, यह पानी घ्टन कटीया है, अब लिए दालने में थेंड अब कीया है रिवन चाकोन का एड़य घुंआ करें तो में थोड़ा पानीक थे अब आयमाई क में चलल कें पानी गृपैयर उक्थ में मैं घुपन ליान को पॉर लूंगी यहां मैं एट करदेती हूँ और इसको मैं सारे जो में हमारा मसाला है उसमें कोट कर देती हूँ ऍचैसे जा इसके लिए मैं यहां पानी चाहने हो अब मैं जो टिन्डे है एक गुकर में टांसफर कर रही हूं यहां पर मैं कुकर में ट्रांसफर करके उसे 5-6 विसल तक पका लेती हूं आप चाहें तो इस रेसिपी को डिरेक कुकर में भी पका सकते हैं यहां देखिए मैंने 5-6 विसल के बाद कुकर को खोल दिया है यह दिखे कितना अच्छा कलर आया है यहां में जिस पॉल में हमें सर्फ करना है मैं उसमें ट्रांसफर कर रही हूँ अब मैं इसे गानिश कर देती हूँ धनिया पति के साथ इसे आप रोटी पराठे या नान के साथ खा सकते हैं और नॉमली आप बहुत जल्दी क्विकली बना सकते हैं अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक सब्स्राइब और शेयर जरूर किजिए मेरे चैनल को पंचाइब दो